तो देखिए दोस्तों, आज हम लेके आए हैं NCERT क्लास 8 साइंस की बुक और इसमें हम करेंगे चैप्टर सेकंड, जो कि हमारा पार्ट सेकंड भी है, सूक्ष्म जीव मित्र एवं शत्रु। तो आपको बता दें कि यहाँ से हर बार लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आपको बता दें कि यूटेट हो चाहे सीटेट हो, लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसलिए हम आपको यहाँ पे दिखा भी रहे हैं। ये यूटेट का पेपर है और आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पे अगर हम बात करें, ये आप देख सकते हैं ये 2015 का यूटेट का पेपर है और यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया था वायरस के कारण पैदा होने वाला रोग, ये इसी चैप्टर से पूछा गया था। इसके अलावा देखिए ये जो है ये 2018 दिसंबर का सीटेट का पेपर है और सेट जो है ये ओ है, आपके पास भी देख सकते हैं आप यहाँ पे अगर सेट ओ है और पेज नंबर 24 है। तो इसमें देखिए, इसमें सीटेट के पेपर में भी यहाँ से दो क्वेश्चन इसमें ही पूछे गए थे कि चेचक के चेचक के टीके का आविष्कार किया गया था, किसके द्वारा किया गया था, तो ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था, इसी चैप्टर में भी आपके आएगा। इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ पे कि यीस्ट को का उपयोग के उत्पादन में किया जाता था, तो ये भी यहीं से पूछा गया था। तो इस प्रकार से देख सकते हैं यहाँ पे सीटेट का भी दिखाया हमने आपको, ये यूटेट का भी है। ये केवल एक ही पेपर नहीं, हर पेपर में पूछा रहा, हम केवल आपको एक पेपर में दिखा रहे हैं यहाँ पर, ताकि आपको पता लगे कि यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं। तो चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं। जितने भी इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट बने हुए हैं उसको हमने नोट कर लिया है। इससे पहले एक बार हम आपको NCERT बुक में भी दिखा देते हैं कि किस किस चीज़ के बारे में हम यहाँ पर जानेंगे। तो देख सकते हैं ये NCERT क्लास 8 की बुक है, सेकंड चैप्टर है, सूक्ष्म जीव यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म मित्र एवं शत्रु। तो इसमें देख सकते हैं यहाँ पे सूक्ष्म जीवों के बारे में दिया गया है और इसमें यहाँ पर जो मेनली जो चार भागों में डिवाइड करके इसको पढ़ा गया है, जिसमें अगर हम बात करें जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ, शैवाल, तो इसमें वायरस के बारे में, बैक्टीरिया के बारे में ये आप देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है। ईस्ट के बारे में ये यहाँ पर दिया गया पेनिसिलिन। इसके अलावा ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो किस प्रकार से मित्र की तरह काम करते हैं, यानी हमारे लिए किस प्रकार से ये बेनिफिशियल हैं, तो इसमें बताया गया है जैसे दही, ब्रेड, केक बनाने में सूक्ष्म जीव का यूज किया जाता है, तो इस प्रकार दिखाया गया है, देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे बताया गया सूक्ष्म जीव कहाँ रहते हैं, तो ये देखिए। इसके अलावा लुई पाश्चर के लिए बताया गया कि लुई पाश्चर ने किण्वन की खोज जो है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में की थी, तो इसके बारे में भी हम यहाँ पे जानेंगे। इसके अलावा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने जीवाणु की खोज की थी, तो देखिए इसी प्रकार से यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे। और इसके अलावा ये देखिए एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी और यही क्वेश्चन जो था सीटेट दो हज़ार अट्ठारह में पूछा गया था। तो देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। तो इस प्रकार से ये चैप्टर है, इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बने हैं हमने उसको नोट कर लिया है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से चैप्टर है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए ऐसे जीव जिन्हें हम आँखों से नहीं देख सकते, इनके लिए यंत्र की आवश्यकता होती है, उसमें सूक्ष्म जीव या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म कहते हैं। यानी देखिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं बहुत ही सूक्ष्म जीव होते हैं, इनको आप अपनी आंखों से नहीं देख सकते, इनके लिए किसी यंत्र की आवश्यकता होती है, जैसे माइक्रोस्कोप वगैरह की आवश्यकता होती है, तभी आप इनको देख सकते हैं। सूक्ष्म जीवों को चार मुख्य वर्गों में बांटा गया है। यह है जीवाणु यानी बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, फंजाई और एल्गी। तालाब में एल्गी व फन, फंगस ब्रेड में देखी जा सकती हैं, जबकि यह माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। जब हम सिंगल फंगस ऑर्गेनिज्म को नहीं दे सकते, फंगल कॉलोनी को दे सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको बता दें कि आपने देखा होगा कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है हम इसको नहीं दे सकते, लेकिन फिर भी आपने देखा होगा कि आप एल्गी को दे सकते हैं। समुद्र में आपने देखा होगा एल्गी को, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हरे हरे रंग की लगी रहती हैं। फंगस को आपने ब्रेड में भी देखा होगा, लेकिन अभी यहाँ पर ऊपर हमने कहा कि हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म को नहीं दे सकते, अपनी आँखों से नहीं दे सकते, और इसके लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन यहाँ पे आप ब्रेड में कैसे देख पाते हैं, तो इसका कारण ये है कि हम एक सिंगल सेल को नहीं दे सकते, यानी एक सिंगल फंगल ऑर्गेनिज्म को नहीं दे सकते। जबकि जो ब्रेड होता है और जो आपने समुद्र में देखे होंगे एल्गी, वो बहुत सारे फंगल की कॉलोनी होती है, यानी बहुत सारे होते हैं, इसलिए हमको दिखाई देते हैं, लेकिन आप सिंगल फंगल ऑर्गेनिज्म को नहीं दे सकते। तो ये एग्जाम में भी पूछा गया था। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म में कभी-कभी कोई भी पूछ सकता है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म में आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म को अपनी आँखों से नहीं दे सकते, लेकिन फिर भी आप एल्गी को कैसे देख लेते हैं, या फिर जो ब्रेड में जो फंगस लगे रहते हैं उसको कैसे देख लेते हैं। तो इसका कारण यही है कि वो फंगल कॉलोनी होती हैं और या फिर एल्गल कॉलोनी होती हैं, उनको हम दे सकते हैं, लेकिन हम सिंगल फंगल ऑर्गेनिज्म को नहीं दे सकते। इसके अलावा अगर हम बात करें विषाणु जो होते हैं, विषाणु ना तो लिविंग होते हैं और ना ही नॉन लिविंग, तो इसको बीच की कड़ी माना जाता है। तो वायरस को लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की कड़ी माना जाता है, ना ही ये जीवित होते हैं ना ही ये मृत होते हैं। क्योंकि देखिए अगर हम बात करें वायरस की, तो वायरस जो है जब तक ये एनवायरनमेंट में रहता है ये नॉन एक्टिव रहता है, यानी ये नॉन लिविंग रहता है, मृत की तरह रहता है। लेकिन जैसे ही किसी ऑर्गेनिज्म में एंटर करता है तो वो ये क्या हो जाता है, ये एक्टिव हो जाता है। तो इस प्रकार से तब वो लिविंग बन जाता है, इसलिए इसको वायरस को लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की कड़ी कहते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे जो माइक्रोऑर्गेनिज्म है इसकी सा, सामान्य अवधारणा की, यानी इसके बारे में हम जानेंगे हिस्ट्री इसके बारे में माइक्रोबायोलॉजी की। तो सन सोलह सौ छिहत्तर से सतहत्तर के बीच हॉलैंड के जो निवासी थे एंटोनी वॉन न्यूनहॉक न्यूवेन हॉल, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने सबसे पहले सूक्ष्मदर्शी बना करके पृथ्वी पर सूक्ष्म जीवों के छिपे संसार यानी माइक्रोब्स और माइक्रोऑर्गेनिज्म को की खोज की थी। इन्होंने तालाब के जल में पाए जाने वाले जीवाणुओं, प्रोटोजोआ व हाइड्रा आदि सूक्ष्म जीवों का वर्णन किया था। उन्हें सूक्ष्म तंतु यानी इनको क्या कहा था, इनको एनिमल कुलेस का नाम दिया और इसी कारण ल्यूनहॉक को सूक्ष्म जैविकी का पिता यानी फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं। तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि माइक्रोबायोलॉजी के फादर किसे कहते हैं, तो ल्यूनहॉक को कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने सबसे पहले यहाँ पे माइक्रोऑर्गेनिज्म की खोज की थी। ऐसे जीव जिन्हें हम नंगी आँखों से नहीं देख सकते, इनके देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता होती है, उन्हें सूक्ष्म जीव कहते हैं। सूक्ष्म जीवों को चार भागों में बांटा गया है यहाँ पे, जैसा हमने आपको बताया बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ और एल्गी। लेकिन आपने देखा होगा हम इन चारों को डिवाइड करते हैं, वायरस को नहीं करते हैं क्योंकि वायरस जो होता है ये है तो माइक्रोऑर्गेनिज्म, लेकिन ये नॉन एक्टिव रहता है। जैसा हमने आपको बताया कि जब तक ये किसी एनिमल में या फिर किसी ऑर्गेनिज्म में एंटर नहीं करता है तब तक ये नॉन एक्टिव रहता है, यानी नॉन लिविंग की तरह रहता है।
देख सकते हैं यहाँ पे वायरस की वायरस भी सूक्ष्म जीव होते हैं, परंतु वे अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न होते हैं क्योंकि वे केवल परपोषी यानी होस्ट पर ही मल्टीप्लिकेशन करते हैं और शरीर के बाहर एक निर्जीव यानी नॉन नॉन लिविंग प्राणी की तरह होते हैं, अर्थात शरीर के बाहर निष्क्रिय होते हैं और शरीर में प्रवेश करते ही ये क्या हो जाते हैं, ये सक्रिय हो जाते हैं। कुछ सूक्ष्म जीव हमारे लिए लाभदायक होते हैं तथा कुछ हानिकारक होते हैं। सूक्ष्म जीव का उपयोग दही, ब्रेड और केक, अल्कोहल बनाने में किया जाता है। लैक्टोबैसिलस जीवाणु, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, लैक्टोबैसिलस जो जीवाणु होता है ये दूध को दही में परिवर्तित करते हैं। जबकि यीस्ट की बात करें, यीस्ट जो है श्वसन के दौरान सी ओ टू गैस उत्पन्न करते हैं और यही क्या करते हैं, अल्कोहल का निर्माण भी करते हैं। यही एग्जाम में पूछा गया था। अब बात करते हैं हम किण्वन। फर्मेंटेशन एक प्रक्रिया होती है जिसमें फलों के रसों को अल्कोहल या शराब बनाई जाती है। इसमें यीस्ट प्राकृतिक शर्करा को निम्न निम्नीकरण करके अल्कोहल में परिवर्तित करते हैं और इसकी जो खोज की थी लुई पाश्चर ने अठारह सौ सत्तावन में की थी। तो यही एग्जाम में पूछा गया था कि यीस्ट किसका निर्माण करते हैं, तो ये क्या करते हैं, ये अल्कोहल या फिर इसी से शराब बनाई जाती है। यीस्ट का निर्माण जो होता है, ये यीस्ट जो होते हैं यही अल्कोहल का निर्माण करते हैं। सन उन्नीस सौ उनतीस में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन को बारह पूछा जाता है, तो किसने की थी, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, और कब की थी, तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में की थी। सूक्ष्मजीव द्वारा फैलने वाला रोग जो एक संक्रमित व्यक्ति से वायु, जल, भोजन या संपर्क द्वारा फैलता है, संचारीय रोग कहलाता है, जैसे हैजा, खांसी आदि। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो भी रोग होते हैं जो वायु से, जल से, फिर भोजन के संपर्क से फैलते हैं, उसको संचारी, संचारणीय रोग कहते हैं। जैसे अगर हम बात करें जो हैजा हो गया, खांसी हो गई। संचरणीय रोग का मुख्य कारक जो होता है वो घरेलू मक्खी होती है। मलेरिया रोग का वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर है। जबकि डेंगू वायरस की बात करें तो डेंगू वायरस का मादा जो वायरस का जो यहाँ पे वाहक होता है वो मादा एडिज मच्छर होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। देखिए डेंगू के लिए मादा एडिज मच्छर, जबकि मलेरिया के लिए मादा एनाफिलीज मच्छर होती है। नमक और खाद्य तेल जैसे रासायनिक पदार्थों का उपयोग सूक्ष्म जीव माइक्रोऑर्गेनिज्म की वृद्धि ग्रोथ को रोकने के लिए किया जाता है एवं लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए किया जाता है, अतः इन्हें परिरक्षक कहते हैं, प्रिजर्व कहते हैं। तो देख सकते हैं आपने देखा होगा जो बहुत सारे हमारे खाद्य पदार्थ होते हैं, फूड मटेरियल होते हैं, उसमें हम नमक डालते हैं या फिर तेल डालते हैं। इससे क्या होता है कि जो माइक्रोऑर्गेनिज्म है वो नहीं लग पाते हैं और इस प्रकार से हम उन खाद्य पदार्थों को काफ़ी लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं और इसको प्रिजर्व कहा जाता है। दूध को 70 डिग्री सेल्सियस पर 15 से 30 सेकंड के लिए या 60 डिग्री सेल्सियस पर 10 मिनट के लिए गर्म कर आ, करके फिर एकाएक ठंडा कर लेते हैं। ऐसा करने से सूक्ष्म जीव जो होते हैं इनकी वृद्धि रुक जाती है और इस प्रक्रिया को पाश्चराइजेशन कहते हैं। इसकी खोज भी लुई पाश्चर ने किया था। तो देख सकते हैं आपने देखा होगा जितने भी आप पैकेट वाला दूध लेकर आते हैं दुकानों से, तो उस पर देखना, उस पर आपको लिखा रहेगा पाश्चराइज मिल्क। तो वो इसलिए लिखा रहता है क्योंकि उस दूध को सत्तर सत्तर डिग्री सेल्सियस पर या फिर साठ डिग्री सेल्सियस पर 10 से 15 मिनट के लिए यहाँ पे गर्म किया जाता है, फिर उसको ठंडा करके फिर पैकेटों में भर दिया जाता है। इससे क्या होता है कि इसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है नहीं ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, इस वजह से वो दूध जो है 3 से 4 दिन तक टिक जाता है। तो आपने देखा होगा, अगर नहीं देखा तो आप ज़रूर देखें एक बार। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पे ऐसी औषधियाँ यानी मेडिसिन जो बीमारी पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को नष्ट कर देती हैं या उनकी वृद्धि को रोक देती हैं, उनको प्रतिजैविक या फिर एंटीबायोटिक कहते हैं। आजकल जीवाणु यानी बैक्टीरिया और फंगस, फंजाई से अनेक प्रतिजैविक एंटीबायोटिक बनाई जाती हैं और इनमें जैसे अब हम बात करें यहाँ पे स्ट्रेप्टोमाइसिन है, टेट्रासाइक्लिन है और एरिथ्रोमाइसिन है, सामान्य रूप से इसका प्रयोग किया जाता है। एंटीबायोटिक, ये एंटीबायोटिक हैं जिन्हें कवक यानी फंजाई और बैक्टीरिया से बनाया जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे अलेक्जेंडर जो फ्लेमिंग थे उन्होंने यहाँ पे बताया था कि किस प्रकार से इन्होंने ये यहाँ पे एंटीबायोटिक बनाए। सन उन्नीस सौ उनतीस में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने बैक्टीरिया में होने वाली रोगों के बचाव हेतु संवर्धन यानी कल्चर पर प्रयोग कर रहे थे। अचानक उन्होंने कल्चर प्लेट्स पर हरे रंग के फफूंद मोल्ट के छोटे बीजाणु स्पोर्स देखे। उन्होंने पाया कि यह मोल्ट बैक्टीरिया की वृद्धि को रोकते हैं और इस फफूंद से बैक्टीरिया मारे गए। इस पर उन्होंने फफूंद यानी मोल्ट से पेनिसिलिन बनाई। तो देख सकते हैं इस प्रकार से अलेक्जेंडर जब फ्लेमिंग जो है, जो एक यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम बात करें एक कल्चर कर रहे थे तो उन्होंने देखा कि बैक्टीरिया थे उसमें अचानक पत्नी कहीं से मोल्ट गिर गई। यानी यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये जो मोल्ट होते हैं फफूंद, ये गिर गए और इन्होंने बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक दी। तो इस प्रकार से यहाँ पर इन्होंने इसी से एंटीबायोटिक बनाई थी। तो इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर जो मोल्ट है इससे बैक्टीरिया मारे गए थे। जब डिजीज केयरिंग माइक्रोब यानी रोग कारक सूक्ष्म जीव हमारे शरीर में एंटर करते हैं तो उनसे लड़ने के लिए हमारा शरीर एंटीबायोटिक सॉरी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है, यानी प्रतिरक्षित यहाँ पे बनाता है। अनेक बीमारी जैसे हैजा, क्षय रोग यानी ट्यूबरकुलोसिस, चेचक, स्मॉल पॉक्स, हेपेटाइटिस को वैक्सीन यानी टीके के द्वारा रोका जा सकता है। एडवर्ड जेनर ने चेचक के लिए सत्रह सौ अट्ठानवे में चेचक के टीके की खोज की थी। ये एग्जाम में पूछा था बार बार कब चेचक की टीके की खोज हुई थी, तो एडवर्ड जेनर ने की थी और कब की थी, 1798 में। ये आपके NCERT में दिया गया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर। और इसके अलावा बात करते हैं हम बैक्टीरिया की। तो बैक्टीरिया जो होते हैं ये यूनिसेलर होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं और इसकी खोज जो की थी हॉलैंड के निवासी जो थे एंटोनी वॉन ल्यूनहॉक, इन्होंने लार और दांत के मैल में सोलह सौ तिरासी ईस्वी में इसकी खोज की थी। बैक्टीरिया की नामकरण जो दिया था वो एनर वर्ग ने दिया था अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। और जीवाणु का जो आर्टिफिशियल जो कल्चर किया था यानी कृत्रिम संवर्धन किया था वो रॉबर्ट कोच ने किया था। तो रॉबर्ट कोच की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे, क्योंकि एग्जाम में पूछा था रॉबर्ट कोच से। तो रॉबर्ट जो कोच थे इन्होंने अगर हम बात करें यह सिद्ध किया कि पशुओं में होने वाला जो एंथ्रेक्स रोग है, बीमारी तथा मनुष्य में होने वाला जो क्षय रोग है यानी ट्यूबरकुलोसिस है तथा हैजा कोलेरा का कारण जीवाणु है। तो इन्होंने ये बताया कि जो पशुओं में होने वाला एंथ्रेक्स है, क्षय रोग है और जो हैजा है, ये सभी के सभी बैक्टीरिया के द्वारा ही होता है। इसके अलावा यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा जो एग्जाम में पूछा जाता है वो है यहाँ पे जर्म प्लाज्म थ्योरी। रोगों में जर्म प्लाज्म का प्रतिपादन यानी जो जर्म प्लाज्म थ्योरी थी वो किसने दिया था, तो वो लुई पाश्चर ने दिया था। तो फ्रांस के जो वैज्ञानिक थे लुई पाश्चर, इन्होंने अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में यानी 1876 में बताया कि किण्वन यानी फर्मेंटेशन की क्रिया जीवाणु द्वारा होती है यानी बैक्टीरिया के द्वारा होती है। लुई पाश्चर ने स्पष्ट किया कि पदार्थों का सड़ना तथा विभिन्न रोगों का कारण सूक्ष्म जीव होते हैं। इस कार्य के आधार पर जर्म थ्योरी ऑफ डिजीज का इन्होंने प्रतिपादन किया था।
इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे जोसेफ लिस्टर की। तो इन्होंने 1867 में जीवाणु के संबंध में प्रथम बार प्रतिरोधी मत यानी एंटीसेप्टिक थ्योरी प्रस्तुत की थी। जीवाणु के अध्ययन को जो है स्टडी ऑफ बैक्टीरिया को हम बैक्टीरियोलॉजी में स्टडी करते हैं। फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी यानी जीवाणु के जो पिता हैं उसको किसे कहा जाता है, तो ए वी ल्यूनहॉक। और फादर ऑफ मॉडर्न बैक्टीरियोलॉजी यानी आधुनिक बैक्टीरिया के जीवाणु के पिता जो हैं वो रॉबर्ट कोच को कहा जाता है। तो ये दोनों के दोनों नाम आप याद रखिए। अब बात करते हैं हम यहाँ पे ओस्टवाल्ड टिप्पो ने 1942 ईस्वी में जीवाणु को संघ साइजोमाइकोफाइटा में रखा था। जनरल करेक्टर की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे, तो जीवाणु जो होते हैं ये यूनिसेलर और प्रिमिटिव जीव होते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल्स होता है इसमें, और इनमें जो है सुविकसित जो होता है प्लास्टिड, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी कॉम्प्लेक्स और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये नहीं पाए जाते हैं, तो ये याद रखिए। केंद्र की बात करें, न्यूक्लियस के स्थान पर यहाँ पे डीएनए होता है और इसमें जो राइबोसोम्स होते हैं वो सेवेंटी एस प्रकार के होते हैं। ये एग्जाम में बारह पूछा गया, यहाँ तक कि लेक्चरर के पेपर में भी ये पूछा जा चुका है। हैबिट एंड हैबिटेट की बात करते हैं बैक्टीरिया की, तो ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये बर्फ़ व गर्म जल के झरनों में 80 डिग्री टेम्परेचर तक पाए जाते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे इनकी हैबिट ऐसी होती है कि ये बर्फ़ में भी पाए जाते हैं, ठंडे प्रदेशों में पाए जाते हैं और गर्मों में भी, गर्म झरनों में तक पाए जाते हैं, यानी 80 डिग्री टेम्परेचर तक हो तो वहाँ पर भी बैक्टीरिया पाए जा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने बात करी, इसके अलावा हम बात करते हैं यहाँ पे इनकी जो कोशिका होती है, सेल वॉल जो होती है बैक्टीरिया की, वो पेप्टिडोग्लाइकोन की बनी होती है, यानी कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। इसमें लाभदायक बैक्टीरिया की बात करें हम तो लैक्टोबैसिलस हो गया और एसिटोबैक्टर एसिटाई हो गया। इसके अलावा हम बात करते हैं यहाँ पे नाइट्रोबैक्टर जो हो गया, नाइट्रोकोकस हो गया और एजिटोबैक्टर, ये जो है फ्री लिविंग बैक्टीरिया होते हैं और ये नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं। ये एग्जाम में पूछा जाता है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जो इन्वायरमेंट में नाइट्रोजन काफ़ी ज़्यादा होती है, 78% तक होती है, लेकिन प्लांट को नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है। लेकिन प्लांट जो इन्वायरमेंट में जो नाइट्रोजन है इसको डायरेक्ट फॉर्म में नहीं ले सकते, इसको कन्वर्ट करके नाइट्रेट के फॉर्म में लेते हैं। तो इनको जो कन्वर्ट करने का जो काम करता है वो यही बैक्टीरिया करते हैं, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोकोकस, एजिटोबैक्टर। तो ये यहाँ पर इसको कन्वर्ट करने का काम करते हैं या नाइट्रोजन का फिक्सेशन करते हैं। राइजोबियम बैक्टीरिया लिग्यूमिनस प्लांट की जड़ों में पाए जाते हैं, ये सॉइल में फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं। तो लिग्यूमिनस प्लांट जो जो पल्सेस होती हैं, जो ज़्यादा दालें होती हैं, उनमें उनके लिग्यूम में यानी उनकी जड़ों में ये बैक्टीरिया पाए जाते हैं, राइजोबियम बैक्टीरिया। और ये भी क्या करते हैं, ये भी नाइट्रोजन का फिक्सेशन का काम करते हैं, जिससे सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ती है। बैक्टीरिया के यूज एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। बैक्टीरिया से डिजीज की बात करें तो देखिए कौन कौन सा रोग होता है यहाँ पे। ट्यूबरकुलोसिस यानी यहाँ पे क्षय रोग होता है, तपेदिक होता है, कुष्ठ रोग और कोलेरा यानी हैजा होता है, डिप्थीरिया होता है, प्लेग होता है, निमोनिया, काली खांसी, ये सभी के सभी जो रोग हैं ये जीवाणु के द्वारा फैलते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे वायरस की। तो वायरस जो होते हैं लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की कड़ी कहा जाता है इनको। वायरस के ऊपर एक छोटी सी प्रोटीन होती है, प्रोटीन की कोड होती है जिसे कैप्सिड कहते हैं। इस प्रकार से यहाँ पे दिखाया गया है डायग्राम के माध्यम से। इसमें जो बा-, बाहर वाला भाग होता है, जो लेयर होती है वो कैप्सिड होता है, नीचे न्यूक्लियस एसिड होता है। इसमें 80% आर एन ए और 20% डी एन ए होता है।
इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर जो गंगा नदी है, गंगा नदी में एक वायरस मिलता है जिसे बैक्टीरियोफेज कहते हैं। और ये जो बैक्टीरियोफेज होता है यही क्या करता है, बैक्टीरिया को किल करता है, जिससे आपने देखा होगा कि जो गंगा नदी है इसका पानी स्वच्छ रहता है और इसमें कभी भी बैक्टीरिया यानी कीड़े वगैरह नहीं पड़ते हैं। तो यही कारण है कि याद रखिए कि उसमें एक प्रकार का बैक्टीरियोफेज वायरस मिलता है जो बैक्टीरिया को किल करता है। डिजीज की बात करें, इससे कौन कौन सा बैक्टीरिया से सॉरी वायरस से कौन कौन सा यहाँ पे डिजीज होता है, तो रेबीज, खसरा, पोलियो, एड्स, चिकन पॉक्स यानी चेचक होता है इससे। यही एग्जाम में पूछा गया था, चेचक, chicken pox, small pox, influenza और हेपेटाइटिस। तो ये इससे बीमारी होती है। तो एग्जाम में यही पूछा गया था रेबीज और चेचक किससे होता है, तो ये वायरस से। अब हम इसके में थोड़ा सा डीपली बात कर लेते हैं। तो बैक्टीरिया जो यहाँ पर अगर हम बात करें वायरस की, तो वायरस का जो अध्ययन किया जाता है वो वायरोलॉजी में किया जाता है। और वायरस की जो खोज थी वो सर्वप्रथम अट्ठारह सौ बयानवे, एटीन नाइन्टी टू में रूसी वैज्ञानिक जो थे इवानोवस्की, इन्होंने की थी। और इन्होंने तंबाकू की पत्ती में मोजेक रोग का अध्ययन के दौरान इसको, इसकी खोज की थी। लुई पाश्चर तथा बीजरिंग ने इन्हें जीवित तरल संक्रामक का नाम दिया था। एड्स के जीव, एड्स के जो वायरस होते हैं, एड्स के विषाणु को उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में मानव प्रतिरक्षा अपूर्णता वायरस यानी एच I we नाम दिया गया। तो ये भी एग्जाम में इंपॉर्टेंट है। जनरल करेक्टर की बात कर लेते हैं वायरस की। वायरस न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन के बने होते हैं। इनमें केवल एक प्रकार का न्यूक्लिक अम्ल आरएनए तथा डीएनए होता है। कभी-कभी ये दोनों साथ-साथ, कभी भी ये दोनों साथ-साथ नहीं होते। तो ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिए कि जो वायरस है इसमें न्यूक्लिक अम्ल आरएनए या फिर डीएनए, यानी कि किसी, आ, किसी वायरस में अगर आरएनए तो आरएनए ही मिलेगा, उसमें डीएनए नहीं मिलेगा। और किसी में अगर डीएनए तो डीएनए ही मिलेगा, आरएनए नहीं मिलेगा, यानी दोनों एक साथ आपको देखने को नहीं मिलेंगे। वायरस अति सूक्ष्म जीव परजीवी हैं जो पूर्ण रूप से पोषण कोशिकाओं पर निर्भर करते हैं। पोषक कोशिकाओं के बाहर ये अक्रिय रहते हैं, यह रोग उत्पन्न करते हैं। अब बात करते हैं प्रोटोजोआ की, तो प्रोटोजोआ जो होते हैं ये यूनिसेलर होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं और सेल वॉल इसमें एब्सेंट होती है। डिजीज देखिए प्रोटोजोआ से क्या क्या होती है, तो इसमें काला ज्वर, मलेरिया और निंद्रा रोग, पेचिस, अतिसार, ये सब रोग जो होते हैं ये सभी के सभी यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये प्रोटोजोआ के कारण होता है। फंजाई की बात करते हैं तो फंजाई यानी कवक मल्टीसेलर होते हैं, बहुकोशिकीय होते हैं, यूकैरियोटिक होती है, सेल वॉल जो होती है इसमें काइटिन की बनी होती है फंजाई में। यूज़ देखिए इसका कहाँ कहाँ है, तो इसका बेकरी में, अल्कोहल में, प्रतिजैविक यानी एंटीसेप्टिक में यूज किया था। और पहला जो प्रतिजैविक जो एंटीसेप्टिक बनाया गया था ये उन्नीस सौ उनतीस में ए फ्लेमिंग ने खोजा था, जिसको पेनिसिलिन जो कि पेनिसिलिन था। डिजीज की बात करें इससे कौन कौन सी बीमारी होती है, तो इसे खुजली, दमा रोग, खांस, एथलीट फूड, गंजापन, दाद, ये सब होती है। खाने वाली फंजाई की बात करें तो एगेरिकस और मशरूम जो होता है ये खाने वाली फंजाई होती है जिनको हम लोग यूज करते हैं अपने फूड मटेरियल के रूप में। एल्गी की बात कर लेते हैं, एल्गी जो होते हैं यूकैरियोटिक होती हैं, यूनिसेलर होती हैं, मल्टीसेलर होती हैं, इनका सेल वॉल जो होता है सेलुलोज का बना होता है। यूज की बात करें तो इससे iodine, sea food, space food जो अंतरिक्ष यात्री होते हैं उसको ले, ले आते हैं अपने साथ, चारे के रूप में, फोडर के रूप में इसका प्रयोग करते हैं। अब एग्जाम व्यू से देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है।
तो लैक्टोबैसिलस नामक सूक्ष्म जीव दूध को दही में परिवर्तित करता है, एग्जाम में पूछा गया था। लुई पाश्चर ने किण्वन यानी फर्मेंटेशन की खोज अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में की थी। एडवर्ड जेनर ने चेचक की खोज जो थी nineteen sorry seventeen ninety eight में चेचक की खोज की थी, चेचक के टीके की खोज की। इसके अलावा अगर हम बात करें नींबू कैंकर जीवाणु, गेहूँ की रस्ट कवक तथा भिंडी की पित्त, ये सभी के सभी जो होते हैं ये वायरस के कारण होते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे यहाँ पे यीस्ट कोशिकाओं में वृद्धि का के कारण जो है ब्रेड इडली फूलते हैं। डेंगू के वायरस का वाहक जो होता है मादा एडिज मच्छर होता है। और इसके अलावा अगर हम बात करें, हमने आपको पहले बता दें कि दूध को अगर सत्तर डिग्री सेल्सियस पर पंद्रह से तीस सेकंड के लिए गर्म करते हैं तो एकाएक ठंडा करने पर उसको अगर स्टोर कर देते हैं तो ऐसा करने से जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी जो सूक्ष्म जीव हैं इनकी ग्रोथ रुक जाती है और इसे पाश्चुरीकरण यानी पाश्चराइजेशन कहते हैं। तो देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पे हमने आपको बताया चैप्टर खत्म किया। इससे बहुत ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि ये सीटेट में पूछा गया क्वेश्चन, इसको भी आपको बता देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था, चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था, तो एडवर्ड जेनर ने। पहला आंसर यहाँ पे सही है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं यीस्ट का उपयोग उत्पादन में किया जाता है, तो ये अल्कोहल के उत्पादन में किया जाता है। इसके अलावा देखिए यहीं से क्वेश्चन भी पूछा गया है कि किसका उपयोग परिरक्षक के रूप में किया जाता है, तो इसमें सोडियम जो बेंजोइट है इसका परिरक्षक यानी माइक्रोऑर्गेनिज्म से बचाव के लिए किया जाता है। सोडियम बेंजोइट डाला जाता है ताकि जो आपने देखे होंगे जो बहुत सारे यहाँ पर अगर जैम जूम में आते हैं तो उसमें डाला जाता है ताकि काफ़ी लंबे समय तक बने रहें, इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म ना आए। इसके अलावा यहाँ पे हम बात कर लेते हैं, यूटेट में भी पूछा गया था क्वेश्चन, उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या ये दिया गया कि वायरस के कारण पैदा होने वाले रोग हैं, तो चेचक और रेबीज जो हैं ये वायरस के द्वारा होते हैं, तो ये ऑप्शन इसका सही दिया गया था। तो देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से हमने चैप्टर कंप्लीट किया। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी इसके लिए प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए।